नमस्कार मैं हूँ आलोग सुर्पाठी और आज हम बात करेंगे उत्तरपदेश के मुख्यमंत्री योगी आदितेनाक से आपका ETV में बहुत-बहुत सागत है आप कोविट काल से ही उत्तरपदेश के सभी जिनों के दोरे कर रहे हैं और कई-कई बाहर जिनों के दोरे हो गए हैं इस चुनाओ में क्या देख रहे हैं आप किस तरफ जा रहा है चुनाओ देखे चुनाओ भारती जन्ता पार्टी के रास्टबाद विकास और सुसासन के जेंडे पर जा रहा है और जन्ता जनारदन ठान चुकी है कि उन्हें स्वरक्सा देने वाली उनके उच्चल भोशे के लिए विकास के कारियों को प्रात्मिक्ता के आधार पर डबल स्पीट के साथ बढ़ाने वाली बिना भेद भाव के हर गाँ, हर गरीब, हर किसान, हर नौज़वान और हर महिला को सासन की सुवधा से जोड़ने वाली भारतिय जन्ता पार्टी की डबल इंजन की सरकार को प्रदेश के अंदर हर हाल में लहना है और चुनाओं के अब तक के तीन चड़णों के जो रुज़ान है, वो इसका स्वस्चन के सब्सक्रत है हाली में कुछ आतंकियों को सजा सुनाई गई, उनमें से एक का संबंद कुछ सपा के जो अध्यक्ष है अख्लेश जादो जी उनके साथ उसके पिता का फोटो इस पर इस पर क्या कहें गया समाजवादी पाल्टी का इतियाद सुरक्षा के मुद्दे पर अत्यंत ही खराब रहा है 2013 में जब समाजवादी पाल्टी की सरकार थी, तो नोंने उस समय उस्तरफ़देश के अंदर जितनी भी आतंकी घटनाए उससे पूर होई थी अयुद्या में राम जनम भूई पर हमले का हो, कासी में संकट मोचन मंदिर के हमले का, लखनो, वारानासी और अयुद्या की कचहरियों पर हमले, गोरकपूर, कानपूर और विजनौर की स्रीरेल बलाष्ट, रामपूर के स्यार्पियर कैम पर हमले, जितने भी आतंकी घट कित्मों को वापस लेने का कुछ सिद प्रियाथ समाजवादी पालिटी के सरकार का पूरा इत्यास ही प्रदेश के अंदर अपने राजनितिक स्वार्त के लिए, वोट बैंग की राजनीती करने के लिए उनने राश्टी सुरक्सा के साथ खिलवार किया प्रदेश को दंगों के आख में जोका प्रदेश में पेसेवर माफ्या और गुंडों को प्रसरे दिया तो ये तो समाजबादी पार्टी का फुनाना जो संदिक तो इत्यास रहा है वो पहले से हर बेक्ती जामता था अभी तीन दिन पहले जो गुजराद की एक नयाईले ने फैसला दिया है गुजराद की सीरियल बलाश्ट के मामलों में वांचित अभ्यक्तों के खिलाब कारवाई करने के लिए की है जिसमें 38 को फांसी की सिजा हुई है 11 का जीवन कारवात उसमें से 9 लोगों का समझ उत्तर प्रदेश से है और उत्तर प्रदेश में सबाधिक आतंकी आजमगड के संजरपूर गां और उसके असपास के है संजरपूर का एक आतंकी जिसके भाई का समन दिल्लिक के बठला हाउस की घटना से भी रहा है और सीरिया भाग चुका है वह से तातंकी है और एक यहाँ है इनका जो बाप है और समाजवादी पार्टी का सक्रिय कारी करता है समाजवादी पार्टी का प्रचारक है मुझे असर होता है कि हर छोटी बड़ी घटना पर क्रिया प्रसिक्रिया ब्यक्त करने वाली समाजवादी पार्टी के मुख्या 2013 की घटना को लेकि मौन क्यों है और अभी तक क्यों मौन है आपने माफियों के खिलाब उत्तर प्रदेश में बड़ी कारवाई की बॉल्डेजर चलवाएं आपने समाजवादी पार्टी इसकी व्यालोचना करती है अखलेस अक्सर आपको बॉल्डेजर बाबा कहकर वहां सुलाते हैं आप क्यूं ऐसा करते हैं देखे यहे तो दुर्भागे पूर्ण है कि समाजवादी पार्टी जिसने प्रदेश में चाचार बार सब्ता समाली हो उसकी सम्वेदना कभी प्रदेश के गरीबों के प्रती ब्यापारियों के प्रती नौजवानों के प्रती यहां की महलाओं के सुरक्षा के प्रती कभी नहीं उन पेसेवर अपराधियों और माफियाओं के मन में भै न हो, समाजवादी पार्टी हमेशा उनको सत्ता का प्रस्रे देती थे, हमारी सरकार 2017 में लोग कल्यान संकल पत्र के साथ आई थे, हम लोगों ने जो कहा वो करके दिखाया, अपराध और अपराधी के प्रती जिरो टॉलेंस की नितिके तक कारे करेंगे, हम लोगों ने जिरो टॉलेंस अपनाया, उस्तरप्रदेश का बुलोजर इंफ्रस्ट्रक्चर डेबलमेंट का प्रतीग भी है, तो माफियों की मन में भै का प्रतीग भी है, दिकास भी होगा, और अवैद निर्मान पर दौस्तिकरण की कारवाई भी होगी, दोनों एक साथ चलेंगे, और मैं फिर इस बात को कह सकता हूँ, दस मार्च के बाद जब भारतिय जनता पार्टी की घर से सरकार आएगी, सरकार अपने सुरक्सा के मुद्दे पर कोई समझोता किये वेगर, दिकास के मुद्दे पर समझोता किये वेगर, किसी भी ऐसे मुद्दे पर समझोता किये वेगर, जो प्रदेश के हित में हो, ने कदम उठाया था जिसकी पूरे देश में चर्चा हुई अभी सुप्रीम कोर्ट में में हस्तक्षेप किया है और अभी आप से कहा है कि आप वह मुकदमे और जुन्मानों वापस ले इसको लेकर आप सरकार में अगर आते हैं तो आप क्या करेंगे देखिए मानिय उच्च पासन ने उसको पहले एड्मिनिस्टेटिव और से किया था बाद में हम लोगों ने इसका एक्ट बनाया एक्ट बनने के पहले कुछ लोगों से यह वसूली प्रसासनिक आदेश से हुआ था हम अलेडी एक्ट बना चुके हैं तीन ट्यूबनल गठित कर चुके हैं लखनों में प्रियागराज में और मेरट में नैले ने भी इस वात को कहा है कि आप ट्यूबनल के माध्यम से उसूली कर पकते हैं अध्मिनिस्टेटिव और से लहीं तो वहां एड्मिनिस्टेटिव और को विड्रॉ करना है जो कारवाई हमारी पहले प्रसलित है और यह कारवाई अब हमारी जूडिसल जो यहां पर हम लोगों ने वो गठित किये हैं कोट गठित किये हैं उनके माध्यम से शुरू होगी अभी हिजाब को लेके गुजरात से एक विवाग सुरू हुआ है इस पर आपका क्या द्रिस्टेटिव है करनाटक से मामला सामने आया है और मेरा य इसकी विवस्ता समयधान से चलीगी कि बेक्तेगत कानुने सर्यत से नहीं है घर के अंदर आपका अपना पहनावा हो सकता है लेकिन किसी संस्ता में जो वहां की निर्धारित बेस कोड होगा उसका लागो होना चाहिए और मुझे लगता है तीन तलाक की कोपर्था को समाब कि देश की हर बेटी को आगे बढ़ने का पुरा उसर दिया जा रहा है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कि अब्यान से लेकर कि आज देश की बेटियां फाइटर विमान का भी सुन चलन कर रही है ऐसे समय में हम सरिया के माद्यम से आधी आवादी को जवरदस्ती उन पर अपने बातों को थोपना चाहेंगे चीज़े नहीं हो सकती है कि समिधान के दाइरे में रहकर कि समिधानिक प्रावधानों के नुसारी तेश के वस्ता चलेगी उसी में सब का कजिया कुरूना काल में आप बराबर पहले भी शक्री रहे कोवीड आपको हुआ उसके प्रकाया कॉंग्रेश थी कहाुआ । एक क्विटर के बार नहीं थे पार किसी का पता नहीं थे करो ना की पहली वेब हो दूसरी वेब वो या तीसरी वेब ये जित्ते नेताज चुनावी मैदान में दिखाई दे रहे हैं सपा के हूँ बसपा के हूँ या कॉंग्रेट के ये किवल चुनाओं के दोरान दिखाई दे रहे हैं पिसले तीन चार महिनों से उससे पहले सभी लोग गायब थे होम आइसुलेशन में थे करोना की फस्ट वेप से ले करके नहीं लॉकडाउन प्रारम होने से ले करके अब तक या तो केंदर सरकार या राज्य सरकार सक्रिय थी प्रधान मंत्री मोधी जी के कारण जीवन और जीविका को बचाने का बेहतरीन प्रबंद भी किया गया और बीजेपी से जुड़े भी जन प्रतिनिती या संगठन के कारेकरता ही इसमें सक्रिय थे सौभाई ग्रुप से उत्तर प्रधेश के करोना प्रबंदन की सराना देश ने भी और दुनिया ने भी की है जनता जनारदन भी जानती है किए कोविट प्रबंदन युपी का जितना अच्छा जिसमें जीवन को बचाने की गारंटी भी है उनकी जीविका को भी जिसमें बिमारी से बचाने के लिए वैकसीन है फ्री टेस्ट फिरी उप्चार और वैकसीन है तो उन लोगों के भूकमरी से बचाने के लिए फ्री में राचन के शुवदा भी है डबल इंजिन के सरकार है तो महिने में दो बार राचन भी फ्री में बिलना है आपके पास एक लंबी फेरिस्त है जो आपने काम कियें पिछले पांच साल में इसके बावजूद चुनाओं में जिन्ना और तरह तरह के इशूद आ जाते हैं जब पूरा देश राच्टी एक्ता दिवस के रूप में सरदार बल्लभाई पटेल की जेनती बना रहा था उस दिन समाजवादी पार्टी जिन्ना को महमामनित कर रही थे जिस दिन हम लोग प्रदेश के यूथ को स्मार्टफोन और कम्प्यूटर वित्रित कर रहे थे पाकिस्तान का गुंगान गा रही थे तो जिन्ना और पाकिस्तान का मुद्दावी लोग लेकर आए है हम लोग लेके ने आये हैं हम तो राष्टबाद विकास और सुसासन के मुद्दे पर ही सब का साथ सबके विकास की भावना को सके साथ ही इस चुनावी समर में है और अपनी बातों को दमदार तरीके से लगते हैं एक आखरी सवाल आप से इस चुनाव में क्या आपका अनुमान है भारती जनता पार्टी कितनी सिरे जीत के आ सकती है देखें लडाई असी बनाम 20 की है असी फीज़ती में बस्पास सफा और कॉंग्रेस की बिच बट्ला रहा है असी बीज़ती को कुछ का अर्थ समाजवाती पार्टी कुछ दूसरी तरभ ले जाती इस पर भी मुणरी कुर्टा होती है तक सोच जैसी होगी यो यह से अर्थ्थ लेंगे हमारी सोच असफ़र्ष्ट है कि जो लोग सुरक्सा कि दशलों कि पखशार्ज हैे जो लुग आस्था के सम्मान पेंग्र किप्सदर गृण का लियाण करी योजनौ के प्रफटर और हें खोरीब को मकान मिलना ना चाहिए ए सब्सक्राइब करेंगे जो लोग चाहते हैं दंगा हो माफ्याओं का वर्चस्षों हो अराजकता फेले आतंकी गत्विध्यों टीजी के साथ पन पे वे लोग 20 प्रस्त लोग भारतिये जनता पार्टी के विरोत में पोल करेंगे जोग हमसे बात करने के लिए बहुत थैनेवाद ये थे उत्तरप्रदेस के मुत मंत्री योगी आजीतिनाफ जी जो बता रहे थे कि वह कैसे उत्रप्रदेश में काम कर रहे हैं उनके सरकार के उप्लब्धिया भी पता रहे थे कैमरमन विजय के साथ मैं अलोक्तुर पाथी एक भी भारत लखनू